Good morning guys, next day हो चुका है। शाम को खाना वाना खाने के बाद हम सो गए और आज हमारा चौथा दिन है ना पंकज, फोर्थ डे। हाँ, आज हमारा चौथा दिन है, फोर्थ डे। और अभी हम कुछ हेरिटेज प्लेसेस देखने के लिए प्लान कर रहे हैं, तो अभी गाड़ी रेंट करेंगे, गाड़ी रेंट करने के लिए जा रहे हैं। बाकी चर्च, पुराने चर्च हैं यहाँ पे ओल्ड GOA में, और एक फोर्ट है, फोर्ट देखेंगे एंड और कुछ चीज़ें होंगी देखने लायक जो हम कवर कर सकते हैं आज, वो करने की कोशिश करेंगे। तो चलते हैं, पहले तो गाड़ी रेंट करते हैं। आज दोस्तों हेरिटेज वगैरह देखेंगे तो फॉर्मल, हल्का सा फॉर्मल और थोड़ा फंकी सा लुक है पंकज का, और बाकी मैं थोड़ा सा फॉर्मल हो रखा हूँ <laughs> क्योंकि हाँ हाँ और बाकी होली प्लेसेस चर्च वगैरह जाएंगे तो वहाँ पर डिसेंट कपड़े ही पहन के जाने चाहिए।
कपड़े पहन रखे हैं। फॉर्मल बहुत है थोड़े से। हाँ, कपड़े हम थोड़े कुछ ज़्यादा ही लेके आ गए थे <laughs> तो यूज़ कर रहे हैं आप।
A few moments later.
Guys breakfast करने के बाद हमने गाड़ी कर ली है रेंट, और हमने करी है थार एक दिन के लिए, क्योंकि एक दिन के लिए कोई दे नहीं रहा था, थोड़ी महंगी पड़ी हमें। एक दिन के लिए थ्री थाउजेंड रेंट पड़ा है इसका। और बाकी अभी हम जा रहे हैं AGODA FORT के लिए, जो यहाँ से करीबन calangutebeach से करीबन नौ या दस किलोमीटर के आसपास पड़ता है। बाकी और एक दो हेरिटेज साइट पे जाएंगे और बाकी आपको पता लग ही जाएगा। Are you excited guys?
Yeah.
भाई अनिल चाहता था हम थार में एक दिन थार में घूमे GOA में थार लेके, तो फाइनली इसकी जो विश थी वो पूरी हो गई है। और ये जिद पे अड़ा रहा है, इसने बारह बजा दिए हमारे, आज लेट हो गए सिर्फ इस थार की वजह से। नए मॉडल की थार चाह रहा था ये, लेकिन नए मॉडल की तो नहीं मिली, लेकिन थार में हम बैठे हुए हैं और थार में अब ट्रैवल कर रहे हैं GOA में। सो, अनिल भाई कैसा फील हो रहा है आपको थार चलाने के?
किस नाम से है बहन, नाम नहीं दिख रहा।
बहुत अच्छा, very nice very nice. Heavy चलती है लेकिन ये।
हैवी चलती है लेकिन मजा आ रहा है बैठ के थार में, फील ही अलग है भाई, थार गाड़ी ही अलग है। बाकी अब AGODA BEACH की तरफ जा रहे हैं हम लोग, AGODA BEACH नहीं सॉरी AGODA FORT की तरफ जा रहे हैं। बाकी ओल्ड GOA में चर्चेज हैं वो भी देखेंगे। बाकी चलते हैं आगे की तरफ, आगे आपको बता ही देंगे।
पहले पेट्रोल पंप लगाऊं क्या? पहले पेट्रोल पंप लगाऊं?
Let's go.
के नाम पे
ले तो देख यार, मेरे को ले।
पंकज कैसा लग रहा है भाई?
मेरे को भी ठीक लग रहा है अभी तो यार, झटके खा रहे हैं तगड़े तगड़े <laughs> मार रहा नहीं लगी बहुत तेज।
झटके बहुत है भाई इसमें, कंफर्ट।
I have one fear in this life, something that I can't control. I wish I could be blind, but I just need to know. They're not telling us everything. They've got secrets to Too many questions, too little answers. I have one fear in this life, something that I can't control. I wish I could be blind, but I just need to know. They're not telling us everything. They've got secrets to keep.
दोस्तों, AGODA fort लगभग चार सौ साल पुराना है और इसका निर्माण पुर्तगालियों द्वारा GOA में डच और मराठों से खुद को बचाने के लिए किया गया था। यहाँ से मांडवी नदी और अरब सागर का संगम देखा जा सकता है। किले का अधिकांश हिस्सा अब बर्बाद हो चुका है, लेकिन फिर भी लोग इस किले को देखने आते हैं। किले के अंदर एक ताज़े पानी की धारा का उपयोग किले के लिए पानी की आपूर्ति के रूप में किया जाता था और इसलिए इस किले का नाम अगुआडा रखा गया था, क्योंकि पुर्तगाली भाषा में अगुआ का मतलब होता है पानी। पुर्तगालियों ने इस किले का निर्माण इसलिए करवाया क्योंकि पिछले किले जैसे तेरखोल, चापोरा और राचोल पर्याप्त सुरक्षा प्रदान नहीं कर सके और पानी के माध्यम से आक्रमण किया जा सका। पुर्तगालियों ने रीस मैगोस किला, काबो किला और गैस्पर डायस किले का भी निर्माण किया था, लेकिन सोलह सौ चार में डचों के आक्रमण के दौरान तीनों किलों की सेना को मिला दिया, लेकिन फिर भी यह अप्रभावी था। हालांकि पुर्तगालियों ने युद्ध जीत लिया, लेकिन उन्होंने जान माल के नुकसान के साथ साथ सैन्य संसाधनों को भी नुकसान पहुंचाया, इसलिए उन्होंने अगोड़ा फोर्ट बनवाया। किले को बनाने के लिए लेटराइट पत्थर का इस्तेमाल किया गया था। GOA में पत्थर आसानी से उपलब्ध था, इसलिए इसका प्रयोग किया गया। दीवार की ऊंचाई पाँच मीटर जबकि मोटाई एक पॉइंट तीन मीटर थी। किले को बर्देज प्रायद्वीप पर बनाया गया और किले का क्षेत्र पूरे प्रायद्वीप को कवर करता है। किले का निर्माण इटालियन डिज़ाइनों के आधार पर किया गया था। जहाज़ों और किले के लिए खंड होने के अलावा स्मारक में जेल, बैरक और रहने के लिए क्वार्टर भी थे। माइदे अगुआ या पानी की माँ एक ऐसा झरना है जो आज भी मौजूद है।
Whoa, Whoa.
किले का एक हिस्सा अब GOA की सबसे बड़ी जेल में बदल दिया गया है। इसके लगातार उपयोग के कारण जेल को जनता के लिए नहीं खोला जाता है। सालाजार प्रशासन ने किले को जेल में बदल दिया। पुर्तगालियों से GOA के स्वतंत्रता संग्राम के दौरान उन्नीस सौ छियालीस में कई प्रदर्शनकारियों को जेल में डाल दिया गया था। इस संघर्ष को मनाने के लिए जेल के सामने एक मूर्ति है। मूर्ति में एक माँ अपने बेटे को गोद में रखकर जंजीरों को तोड़ती दिखाई देती है। हम पहुंच गए अभी AGODA फोर्ट। आप मेरे पीछे से देख सकते हो, देखो स्ट्रक्चर और पूरा किला हमने आपको घूम के दिखाया। सोलह सौ नौ ईस्वी में इसका निर्माण जो है शुरू हुआ था और तीन साल में जाके ये कंप्लीट हुआ था। किले का लाइट हाउस चार मंजिला है और हर सात मिनट के बाद दीपक के माध्यम से प्रकाश उत्सर्जित करता था। इस लाइट हाउस के निर्माण से पहले जहाज़ों को बंदरगाह तक पहुंचाने के लिए अलाव का इस्तेमाल किया जाता था। पायलट ऑफ हिल्स पर अलाव जलाए जाते थे। इस लाइट हाउस को उन्नीस सौ छिहत्तर में बंद कर दिया गया। उसके बाद एक नई लाइट हाउस का निर्माण किया गया। लाइट हाउस में घुमावदार सीढ़ियां हैं जो दीपक घर तक जाती हैं। वाइसराय रूई तवारा की स्मृति में एक तांबे की पट्टिका भी यहाँ पर लगाई गई है।
गाइस AGODA fort घूम के हम आ गए हैं वापस पार्किंग में, और अब थोड़ी देर THAR के मजे लेंगे। यहाँ खुला मैदान है, देखो किशोर भाई को चलानी नहीं आती है, लेकिन वो भी थोड़ा सा ट्राई कर रहा है और बारी बारी से हम चला के देख रहे हैं, THAR का एक्सपीरियंस ले रहे हैं, अपने पैसे वसूल कर रहे हैं। किशोर भाई आराम आराम से चलानी है, ठीक है?
हाँ भाई बिल्कुल।
ठीक है, पलटा मत दियो, कहीं लाइव एक्सपीरियंस हो जाए यहाँ पे, धीरे धीरे, ठीक है?
अरे कुछ नहीं, कोई बात नहीं, हो जाने दे। ठीक है किशोर को चंकी सिखाएगा अभी।
ओके। किशोर को चंकी भाई साहब सिखाएंगे अभी थोड़ी देर में।
हाँ अभी नहीं, चलो अभी सिखाएंगे।
चल
ठीक है भाई,
रोक ले रोक ले रोक ले भाई, रोक ले,
कहाँ रोकेगा?
साले टोकेगा क्या? किशोर भाई how is the experience? आराम से रोक ले, गेयर वेयर से निकाल ले इसको।
वेरी नाइस,
चंकी एक्सपीरियंस बताएगा आपको कैसा लगा।
अरे ये ब्रेक, अरे इसको ब्रेक भूल गया तो मैंने बताया
बहुत बढ़िया लगा भाई
ओ
इसको।
और अमेजिंग एक्सपीरियंस।
ओ तो चंकी को डर लगा?
नहीं नहीं इसको डर लगा।
अरे नहीं, क्या बात कर रही चंकी भाई।
ओ ओ किशोर को डर लगा। ये चंकी
अभी क्या होता, गाड़ी क्यों नहीं रुकी?
अरे ब्रेक मारने भूल गया तो इसको मैंने बताया।
नहीं नहीं, मैं रोक नहीं रहा था, मैं एक टर्न और ले रहा था चंकी, तू भी
ओके,
ये धोखा देता है, धोखा
कंफ्यूज। अरे नहीं,
अच्छा ठीक
दे रहा है, हमारे
अरे नहीं
है ठीक है ठीक है,
पागल बना रहा है।
नहीं, धोखा तुम्हें कैसे देगा भाई,
ओके ओके,
ठीक है एक चक्कर और लगा
एक चक्कर और लगा के आते हैं।
एक चक्कर और, एक चक्कर और, Okay.
So guys first time मैं THAR चलाने वाला हूँ GOA में आके, फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस हो रहा है और देखते हैं कैसा लगता है इसको चला के, कैसा महसूस होता है। बाकी सबने चला लिए और लास्ट मैं बचा हूँ और अपने साथ है मिस्टर चंकी एंड
चंकी। दोस्तों जहाँ ये गड़बड़ करेगा इसको मैं बताऊंगा कैसे ब्रेक लगाना है, कैसे चलाना है।
सो गाइस चलते और चंकी को ड्राइव पे लेके चलते।
Let's go.
भाई बहुत मजा आ रहा है, एक दो राउंड और मार के आता हूँ मैं। भाई बहुत मजा आया, शानदार एकदम मस्त झक्कास वाली फीलिंग थी।
एक दो फोटो ले ली।
ऐसा लग रहा था जैसे रॉकेट चला रहे।
बहुत अच्छा है, मजा आया बहुत ज्यादा। <laughs> गाड़ी बड़ी बड़ी पता है अभी <laughs> मजा आया बहुत।
बहुत मजा आया ना।
जबरदस्त है भाई, लेकिन थोड़ा वो नहीं है गाड़ी खाली स्पीड वो नहीं है, क्या नाम है, क्या कहते हैं, power brake नहीं है इसमें,
Power brake, power steering.
power स्टीयरिंग नहीं है।
Power steering नहीं है। हाँ बहुत जबरदस्त गाड़ी।
Guys Agoda fort visit करने के बाद अभी हम वापस जा रहे हैं calangutebeach से होते हुए, बीच के पास से होते हुए। बॉब बेसिलिका चर्च है ओल्ड GOA में, तो साइट विजिट करने जा रहे हैं, साइट सीन, और बाकी दिखाते हैं आपको। THAR का एक्सपीरियंस अच्छा था। AGODA फोर्ट के सामने पार्किंग है, वहाँ पर हमने सबने बारी बारी से ड्राइव की और बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस मिला THAR का। बाकी THAR में ही है अभी। एंड अभी जा रहे हैं हम Bom Basilica beach, Bom Basilica church, not beach. इतने सारे बीच हैं GOA में तो बार बार जवान पे बीच ही चढ़ रहा है। बाकी अभी चर्च जा रहे हैं दोस्तों, काफी पुराने चर्च है, बाकी देखते हैं वहां जाके।
I have one fear in this life, something that I can't control. I wish I could be blind, but I just need to know.
हाँ भाई पंकज, कैसा रहा AGODA fort visit?
बढ़िया था, ठीक विजिट हुई, लेकिन धूप बहुत ज़्यादा थी। या तो इसको मॉर्निंग में विजिट करो या शाम को विजिट करो। बारह एक दो बजे तो हालत ख़राब हो गई, पसीने पसीने निकल के फोटो भी ठीक से इतनी नहीं खींच पाए। एक हाँ, धूप बहुत तेज़ थी, जो हमें दो घंटा बिठाना था हमें तो एक घंटे में ही निकल आया।
वो बहुत तेज।
ये धूप बर्दाश्त नहीं हो रही।
और किशोर भाई आपका?
दोस्तों एक्सपीरियंस अच्छा रहा। किसी भी ऐसे जगह पे जाओ जहाँ पे हम फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, वहाँ का एक्साइटमेंट तो एक अलग ही होता है। फोर्ट की स्पेस उतना नहीं था, लेकिन एक बार ज़रूर किसी को भी आनी चाहिए अगर यहाँ पे आए हैं तो। बीच वगैरह में फंसे नहीं होनी चाहिए, फोर्ट ज़रूर विजिट करनी चाहिए। अब विशेष रूप से यहाँ से समुद्र के किनारे का दृश्य बहुत अच्छा था और लाइट हाउस पे चढ़ते ऊपर तो और आनंद आता, चूँकि वहाँ पे रिपेयर का काम चल रहा था, इन्हें गेट बंद कर रखा था। बाकी ओवरऑल व्यू एक्सपीरियंस सब ठीक है। थार का मज़ा भी एक्सपीरियंस हुआ, वहाँ पे हेलीपैड बना हुआ था और हमने अपनी हेलीकॉप्टर यानी अपनी थार वहीं उतार दी, बहुत मज़ा किया।
تورا تورا تركليلا ايه تركليلا يا تورا تورا تركليلا جنگا جنگا بوليلا يا مولا أمي مولا جنوية هزيني العزيزرية يا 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 بوليلا تورا تورا تركليلا يا جنگا جنگا بوليلا يا السودانية بوليلا.
Niye bulila? Niye bulila? Niye bulila?
सो चर्च पहुंच गए भाई, चलते हैं।
Niye tura tura turkulila? Janga janga bulila. Ya mula mula sinuya. Azinila zezaliya. Ya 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 bulila. Tura tura turkulila. Ya janga janga bulila. Ya sudaniya bulila.
दोस्तों basilica of Bom Jesus church की नींव चौबीस नवंबर सन पंद्रह सौ चौरानवे में रखी गई और पंद्रह मई सोलह सौ पाँच में फादर एलेक्सिया डी मेनेजेस के हाथों इस चर्च का कार्यभार पूरा हुआ। GOA के सेंट फ्रांसिस जेवियर की मृत्यु के बाद उनके मृत शरीर को पहले पुर्तगाल में संरक्षित किया गया था, लेकिन दो साल की अवधि के बाद वापस बेसिलिका में भेज दिया गया। माना जाता है कि संत के पास चिकित्सीय उपचार की अभूतपूर्व शक्तियां थीं। उनके शरीर को अभी भी अच्छी तरह से सजाकर एक ताबूत में समाधि के रूप में रखा गया है। सन सत्रह सौ उनसठ में पुर्तगालियों द्वारा राज्य की सभी संपत्तियों को जब्त कर लिया गया, लेकिन चर्च को अपनी सेवाएं जारी रखने की अनुमति दी गई और तभी से एक पवित्र स्थान के रूप में इसे जाना जाता है। Basilica of Bom Jesus church की सबसे दिलचस्प बात यह है कि बेसिलिका ऑफ बॉम जीसस के परिसर में एक आधुनिक आर्ट गैलरी भी है। गैलरी के मुख्य प्रदर्शन में इटालवी चित्र हैं जो कि उन्नीस सौ तिहत्तर और उन्नीस सौ छिहत्तर के बीच की अवधि के दौरान बनाए गए थे। यहाँ बने सबसे बड़े दो चित्रों में the last judgement और जेनेसिस शामिल है।
दोस्तों ये है सेंट फ्रांसिस आसीसी का चर्च और मठ, जिसका निर्माण हुआ पंद्रह सौ ईस्वी में। इसका मूल आठ फ्रांसीसी भिक्षु थे। यह चर्च लेटराइट से बना है और हजारों ईसाई और गैर ईसाई पर्यटकों और तीर्थयात्रियों को अपनी ओर आकर्षित करता है। पर्यटक इस चर्च की वास्तुकला के तुस्कान और मैनुलाइन बुनियादी बातों पर अचंभा करते हैं। मूल रूप से आठ फ्रांसीसी भिक्षुओं द्वारा बनाया गया यह चर्च उन्नीस सौ इकसठ में समाप्त कर दिया गया और आज जिसे Saint Francis of Assisi church के नाम से जाना जाता है की स्थापना की गई। दोस्तों समय की कमी के कारण हम संग्रहालय में तो नहीं जा पाए, लेकिन चर्च के परिसर में ही बहुत सारे ऐसे अवशेष, वास्तुकला के अवशेष हमने देखने को मिले। आप देख पा रहे हो बहुत ही सुंदर सुंदर कलाकृतियाँ, वास्तुकला के नमूने यहाँ पर देखने को मिलते हैं, जो बहुत ही अचंभित करते हैं। इतने पुराने टाइम पे भी इतनी सुंदर सुंदर कलाकृतियाँ बनाई जाती थी। वास्तुकला के इतने सुंदर सुंदर नमूने अलग अलग जगह से खुदाइयों में निकले हैं, वो आप देख पा रहे होंगे। और यहाँ पर मुझे सबसे जो अच्छा और आ, कुछ बहुत ज़्यादा अलग लगा वो थी बारूद बनाने की चक्की। अभी आप देख पाओगे बारूद बनाने की चक्की को यहाँ पर संरक्षित किया गया है, आप देख सकते हो।
सो गाइज ये थे चर्च, ये था सेंट फ्रांसिस का मठ और चर्च भी है, तो दोनों चीज़ थी। बाकी अंदर वीडियो बनाना अलाउ नहीं था, सो बार बार से आपको दिखाया है। एंड अभी हम जा रहे हैं, सर्च कर रहे हैं कोई नियर बाई बीच हो। अभी साउथ GOA में, ओल्ड GOA में अभी तो, लेकिन साउथ GOA नज़दीक ही है। कोई अगर कोई नज़दीक बीच होगा तो वहाँ पर जाएंगे, नहीं तो फिर वापस रिटर्न जाएंगे। बाकी चलते हैं अब आगे की तरफ। बढ़िया लगा, सुकून भरा रहता है ऐसी चीज़ें देख के। पुराने ज़माने की चीज़ें हैं और पुराने ज़माने की याद दिलाती है। और मैंने दिखाई भी आपको, देखो बारूद बनाने वाली वो बड़ी बड़ी चक्की थी। एंड बहुत बहुत अच्छा लगता है ऐसी जगहों पे आके।
It is nice. और अब हम गाड़ी की तरफ जा रहे हैं, पार्किंग पे गाड़ी खड़ी है एंड अगली लोकेशन पे चलते हैं। अभी फाइनल नहीं है, डिसाइड करते हैं देख के लोकेशन यहाँ से कितना पड़ेगा। गाइस चर्च घूम लिए हैं। चर्च घूमने के बाद यहाँ पर कोई और लोकेशन नहीं थी, नज़दीक ही मीरामार बीच है, तो वहाँ पर जा रहे हैं अभी हम मीरामार बीच पे घूमने के लिए। बाकी सूरज डूबने ही वाला है, पाँच सवा पाँच का टाइमिंग हो गया है, तो वापस जाएंगे तो भी अंधेरा हो जाएगा। करीबन हम तीस से चालीस किलोमीटर दूर हैं वहाँ से जहाँ हमने रूम ले रखा है। और अभी मीरामार बीच घूमने जा रहे हैं, वहाँ देखेंगे कैसा बीच है, उसके बाद फिर अपने calangutebeach की तरफ चलेंगे जहाँ हमारा स्टे है। बाकी सूरज डूबने ही वाला, आप देख पा रहे हो सूरज की रोशनी सीधी मेरे मुंह पे पड़ रही है। तो चलते मीरामार बीच। मीरामार बीच पहुंच चुके हैं और अभी टाइम हो रखा है सनसेट का और सूरज चमक रहा है और थोड़ी देर में डूब जाएगा। सही टाइम पे हम यहाँ पर पहुँचे हैं। बाकी अनिल एंड बाकी दोस्त जो है वो गाड़ी को पार कर रहे हैं, उधर आ रहे हैं थोड़ी देर में। मैं पहुँच गया हूँ बीच पर एंड बहुत ही खूबसूरत है बीच भी और सनसेट देखने को मिलेगा, सबसे बड़ी खास बात यह है।
If I said goodbye, that make me a liar, make me a liar. My heart's heating up, this love is on fire, love is on fire.
'Cause even though it feels so wrong, I know we were right all along. And even when I sing this song, I know we were right all along.
So guys अब वापस जा रहे हैं मीरामार बीच से, सनसेट हो चुका है। बाकी कूड़ा वूड़ा लोगों ने ज़्यादा फैला रखा है, गंदगी कर रखी है, तो जो भी आए यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान रखे भाई, बाहर से जो आ रहा है, बाकी लोकल्स का पता नहीं, लेकिन साफ़ सफाई रहती है तो अच्छा लगता है देखने में। एंड बहुत ही खूबसूरत सनसेट था, बीच बहुत ही सुंदर है, साउथ GOA का बहुत ही अच्छा बीच है, मीरामार आ सकते हो आप। अभी हम जा रहे हैं। गाइस मीरामार बीच से निकलते ही थोड़ी सी दूरी पर बहुत सारे कसिनो हैं। ये जो आप पीछे शिप देख पा रहे हो, Big Daddy and Majestic Pride और बहुत सारे ऐसे कसिनो हैं यहाँ पर। तो आप जो जुआ लोग पसंद करते हैं वो यहाँ पर जुआ खेल सकते हैं। और यहाँ की स्टार्टिंग होती है पंद्रह सौ रुपये पर हेड से, आप जा सकते हो, खाना वाना इंक्लूड होता है और कई लोग यहाँ पे ट्रिप करवाते हैं इनकी। तो अभी हमारी ऐसी कोई प्लानिंग है नहीं जाने की, अगर प्लानिंग होगी तो दिखाएंगे। अभी हम लोग वापस जाएंगे यहाँ से। एंड बहुत ही अच्छा व्यू है, लाइटिंग वगैरह बहुत अच्छी लग रही है समुद्र के बीच में, और बहुत अच्छे अच्छे देखो शिप खड़े हैं बड़े बड़े। और यहाँ पर क्रूज राइड भी होती है, दो घंटे के लिए आपको ले जाएंगे, कुछ चार्ज चार्जेबल होता है अमाउंट, एंड क्रूज राइड आप यहाँ कर सकते हो।
Cuando te miro, me siento como si estuviera en el cielo. Me siento como si estuviera tocando el cielo. Cuando te toqué, cuando te miro, me siento como si estuviera en el cielo. Me siento como si estuviera tocando el cielo. Cuando te toqué, no me dejes ir, no me dejes ir, te necesito, no me dejes ir, no me dejes ir, te necesito, no me dejes ir, te amo. No me dejes ir, no me dejes ir, te necesito, no me dejes ir, no me dejes ir, te necesito, no me Dejes ir, te amo. Cuando te miro, me siento como si estuviera en el cielo. Me siento como si estuviera tocando el